Hello everyone, welcome to study time with new informative video. Uttar Pradesh Vidhan Parishad R O A R O की परीक्षा आज 22 नवंबर को संपन्न हुई और संपन्न होते ही चर्चा में आ गई। एक तो एग्ज़ाम होने के पहले ही उत्तर प्रदेश विधान परिषद की ये परीक्षा काफ़ी चर्चा में थी, क्योंकि फॉर्म अलग अलग डलवाए और ये सब करने के बाद सेंटर भी अलग अलग दे दिए एक ही परीक्षा के लिए, तो बच्चे उससे भी पहले बहुत असंतुष्ट थे। और जब फॉर्म पढ़ रहे थे तब भी बच्चों में ये था कि ये वैकेंसी जो आई है बस पैसे खाने के लिए आई है, क्योंकि इसमें सारी सीट पहले से बिकी हुई हैं, क्योंकि वहाँ पर जो विधायक हैं ये लोग रहते हैं तो फिर उन्हीं के लोग होंगे, हम लोग आम लोग कैसे हो जाएंगे। और जब ये परीक्षा संपन्न हुई, पेपर बहुत आसान आया था, उसका एनालिसिस भी किया था हमने अपने चैनल पर, और उसका जो एनालिसिस का वीडियो है आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आई बटन में भी मिल जाएगा। पेपर काफ़ी अच्छा आया था, बच्चे संतुष्ट थे कि चलिए पेपर बहुत आसान था, लेकिन इतना आसान भी कैसे आ सकता है। तो ये सब चर्चाएं चली रही थी। इसी बीच में एक चर्चा और आई कि पेपर लीक हो गया है, लेकिन पेपर लीक होने की चर्चा तो आती ही रहती है और ये आम बात है। ये उत्तर प्रदेश की जो परीक्षाएं होती हैं उसके लिए तो बिल्कुल ही आम बात है, इसमें कोई सुनने वाली वो बात ही नहीं थी कि पेपर लीक हुआ है, अच्छा होता रहता है, अभी जांच होगी तो पता चलेगा। लेकिन जब ये वहाँ पर डीएम एसएसपी ये सब लोग सब लोग पहुँचे और देखा तो फिर निर्णय लिया गया कि इस परीक्षा को रद्द किया जा रहा है। तो अगर आपने पेपर दिया था, आपका पेपर अच्छा हुआ नहीं हुआ, दिया नहीं दिया, अब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। कट ऑफ 80 जाएगी, 100 जाएगी, 110 जाएगी, 120 जाएगी, अब इसका भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। सीट बिकी थी नहीं बिकी थी, इसका भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पेपर जो था वो रद्द कर दिया गया है, निरस्त कर दिया गया है। अब अग, अगली जो परीक्षा तिथि है वो कब की आती है, देखिए जल्द ही परीक्षा तिथि आपकी जारी कर दी जाएगी 10-15 दिनों के अंदर ही। और ये जो परीक्षा रद्द हुई है किस वजह से हुई है, तो ये देखिए उत्तर प्रदेश के गोरखपुर ज़िले में, यानी कि योगी जी के ज़िले में, विधान परिषद के समीक्षा अधिकारी की परीक्षा देने आए अभ्यर्थियों ने भटहट क्षेत्र के एक सेंटर गुलाबी देवी इंटर कॉलेज में जमकर हंगामा किया। तो वहाँ कुछ रंगरलियाँ चल रही थी गुलाबी देवी इंटर कॉलेज में, और तय समय से 20 मिनट बाद प्रश्न पत्र वितरित करने पर अभ्यर्थी नाराज हो गए। मतलब जब आपका एग्ज़ाम शुरू होता है तो आपको पेपर मिल जाना चाहिए था, लेकिन 20 मिनट बाद दिया गया। और पर्चा लीक होने का जो आरोप विद्यार्थियों ने लगाया कि भाई इतनी देरी से दिया है, सूचना पाया तो वहाँ के जो एसएसपी थे, डीएम थे, ये सब लोग पहुँचे, उन्होंने देखा कि बच्चे हंगामा कर रहे हैं। हालांकि ये जो सेंटर है पहले भी चर्चा में था, क्योंकि यहाँ पर सिपाही भर्ती के दौरान भी हंगामा काफ़ी हुआ था। बच्चों ने आरोप लगाए थे कि यहाँ पर ये सब सिस्टम चल रहा है, धांधली चल रही है, बच्चे पहले से यहाँ पर अंदर पेपर दे रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं, तो वो सब उस टाइम पर भी हुआ था। और अभी फिर से इस गुलाबी देवी इंटर कॉलेज का नाम सामने आया और यहीं से पर्चा लीक होने की बात निकल कर आई है, जो कि अब ये परीक्षा निरस्त कर दी गई है। तो अब आपको आराम नहीं करना है कि अरे चलिए पेपर आउट हो गया, बहुत बढ़िया हुआ। अब आपको और अच्छी तैयारी के साथ लग जाना है अगर कहीं ना कहीं आपकी थोड़ी बहुत कमी रह गई थी, क्योंकि बिकी हुई है सीट या क्या है वो सब छोड़ दीजिए, जो भी बातें हैं। पेपर निरस्त हो गया है तो अब अगली जो डेट है दस पंद्रह दिन में आ जाएगी, तो आपको अपनी तैयारी में फिर से लग जाइए। ये समझ लीजिए कि ये आपका सेमीफाइनल था, अब अब आपको फाइनल खेलना है, अब आपका फाइनल है। तो जो भी एक दो चार पाँच सीट आपके लिए कुछ ना कुछ तो होंगी ही ना, तो उसी के लिए बिल्कुल से लग जाइए और लगे रहिए। दस पंद्रह दिन में इसका एग्ज़ाम जरूर होगा। तो जैसे ही इसकी तिथि आती है तो आपको इसकी सूचना हमारे चैनल के माध्यम से प्रदान कर दी जाएगी। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सरकारी नौकरी से संबंधित सभी अपडेट समय-समय पर मिलती रहती हैं। Thank you.